हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे अस्त ग्रहों की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सूर्य के आसपास जो भी ग्रह आता है, एक निश्चित डिग्री में जो भी ग्रह आता है वो अस्त हो जाता है। लेकिन क्या कभी सूर्य भी अस्त होता है? जी हाँ, सूर्य भी अस्त होता है और इसी के बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि आकाश मंडल में जब जब भी कोई ग्रह सूर्य के एक निश्चित दूरी पे आ जाता है तो सूर्य के तेज से वह ग्रह अपनी शक्ति खोने लगता है, जिसे कि ग्रह का अस्त होना माना जाता है। जब कोई ग्रह अस्त होता है तो वह अपने फल देने की स्थिति में, उसके जो फल देने की स्थिति है उसमें कमी आ जाती है। अगर वो शुभ फल देने वाला होता है तो उसके शुभ फल में कमी होती है, और अगर वो नेगेटिव फल देने वाला होता है, अशुभ फल देने वाला होता है तो उसके अशुभ फलों में कमी आ जाती है। तो इस दशा में हमको अगर वह शुभ फल देने वाला है तो हमें उसके उपाय करने चाहिए, लेकिन अगर वो अशुभ फल देने वाला ग्रह है तो हमें उसके उपाय नहीं करने चाहिए। यदि अशुभ फल देने वाला हो और उसके अशुभ फल में कमी आ जाती है तो ये एक अच्छा योग भी होता है। सूर्य के समीप आने पर छह ग्रह अस्त हो जाते हैं, लेकिन राहु केतु कभी अस्त नहीं होते क्योंकि ये छाया ग्रह है, इनका फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होता है। चंद्रमा जब सूर्य के पास 12 डिग्री के करीब आता है, 12 डिग्री या इससे कम की डिग्री पे आता है तो वो अस्त माने जाते हैं। वहीं पे अगर गुरु जो है 11 डिग्री या उसके आसपास उससे कम होता है तो भी वो अस्त माना जाता है। शुक्र जो है दस दस डिग्री पे अस्त माना जाता है। अगर सूर्य के समीप शुक्र जो है दस डिग्री का है तो वो अस्त माना जाएगा। इसी तरह से अगर बुध है, अगर वो चौदह डिग्री की दूरी पे है सूर्य से तो भी वो अस्त माना जाएगा। तो इस तरह से सभी ग्रह अस्तों से होते हैं, लेकिन राहु केतु अस्त नहीं होते। लेकिन अब प्रश्न उठता है कि सूर्य अस्त होते हैं कि नहीं? जी हाँ, सूर्य भी अस्त होते हैं। और जब भी राहु जो है सूर्य के नज़दीक आ जाता है, खासतौर पे विद इन थ्री डिग्रीज होता है, तो सूर्य अस्त हो जाता है, वो अपनी पावर खो देता है। वो आपको, क्योंकि सूर्य जो है पिता का कारक है, सूर्य जो है मान सम्मान का कारक है, सूर्य जो है संतान का भी कारक है, तो इन्हीं सभी क्षेत्रों में जातक को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। पिता से संबंध खराब होते हैं, पिता कभी-कभी पिता जो है जातक की लाइफ में उपस्थित भी नहीं होते अगर ज़्यादा क्लोजनेस है तो, और, और भी कोई दुष्प्रभाव है तो। इसके अलावा जातक को पुत्र संतान होने में परेशानी होती है और कभी-कभी होती भी नहीं है। इसके अलावा जातक को जो सम्मान प्रतिष्ठा मिलनी चाहिए वो जातक को नहीं मिल पाती है। जातक कितना भी अच्छा कर ले किसी के साथ, कितना भी अच्छा उसका परफॉर्मेंस हो, उसको क्रेडिट नहीं मिलता है, उसको मान सम्मान नहीं मिलता, उल्टा बुराई मिलती है।
साथ ही जातक को जो प्रमोशन, जो पद, उसकी जो योग्यता है, उसकी जो एबिलिटी है, उसके अकॉर्डिंग जो मिलना चाहिए वो भी जातक को नहीं मिल पाता है। ये सब कब होता है? जब सूर्य जो है राहु से अस्त हो जाता है। और ये सब कब होता है? जब सूर्य जो है राहु के बहुत ज़्यादा नज़दीक होता है। ऐसा हमने देखा है जब भी सूर्य राहु एक ही हाउस में होते हैं, विद इन पंद्रह डिग्री होते हैं, तो भी मैंने ये सारे रिजल्ट देखे हैं। अगर और भी कोई दुष्प्रभाव होता है तो ये और भी ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट दे सकता है। तो फ्रेंड्स, मेरा ऐसा मानना है कि सूर्य भी अस्त होते हैं और राहु ही एक ऐसा प्लैनेट है जो कि सूर्य को अस्त कर सकता है। अगर आपके अगर आपको इसमें कोई मतभेद है या आप अपने कोई अलग से विचार रखना चाहते हैं, आप कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। आपका स्वागत है। अगर अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.